Student, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे, जहां आपको west bengal board से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी। तो अगर आप west bengal board के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है Cuboid. Cuboid किसे कहते हैं और Cuboid का जितना भी फॉर्मूलाज वगैरह है वो सब हम लोग इस वीडियो में जानेंगे और इसके बाद जो वीडियो आएगा उसमें हम लोग इन सभी कॉन्सेप्ट को अप्लाई करके न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक अच्छी तरीके से देखिए ताकि आपको पूरी कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से समझ में आ सके। तो सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर में यह समझ लेते हैं कि Cuboid जो है वो किसको कहते हैं, व्हाट इज Cuboid. तो इसका सिंपल आंसर ये होता है कि कोई भी थ्री डी फिगर, कोई भी थ्री डी फिगर जो के अपने चारों तरफ से क्या हो, रेक्टेंगल से घिरा हुआ हो। कोई भी थ्री डी फिगर जिसका चारों तरफ जो भी फेस है, जिसका ऑल फेसेस क्या रहेगा, रेक्टेंगल रहेगा, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, Cuboid बोलेंगे। अब आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि आखिरकार ये फेस किसको कहते हैं। तो देखिए, ईच जो हमारा साइड होता है, ये एग्जांपल अगर हम लोग यहाँ पे ले, ये एक मिरर क्यूब है, तो इसका अगर एग्जांपल ले तो ये जो आप लोगों को दिख रहा है इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे फेस। ठीक है, इसी तरह से इस वाले को भी फेस बोलेंगे, इस वाले को भी फेस बोलेंगे और इस वाले को भी क्या कहेंगे, फेस बोलेंगे। तो कोई भी एक ऐसा थ्री डी ऑब्जेक्ट जिसका सभी फेसेस क्या हो, रेक्टेंगल हो, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, Cuboid बोलेंगे। और यहां पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि Cuboid में हमारा जो अपोजिट फेसेस होता है वो एक दूसरे के सिमिलर होता है। मतलब जो उसके ऊपर का फेस का, जो हमारा जो उसके अपोजिट का फेस का लेंथ होगा वही उसका फेस का भी लेंथ होना चाहिए और उसका विड्थ उसके अपोजिट का विड्थ के बराबर होना चाहिए। ये हमारा एक इंपॉर्टेंट कंडीशन है Cuboid में। ओके, तो हम लोगों ने ये तो समझ लिया कि Cuboid किसको कहते हैं। अब हम लोग ये समझते हैं कि Cuboid में क्या-क्या चीज होता है, कौन-कौन सा टर्म हम लोग Cuboid में इस्तेमाल करेंगे और इस चैप्टर में हम लोग का जो क्वेश्चंस आएगा वो कौन-कौन सा टर्म हम लोग को इस्तेमाल करके वो क्वेश्चंस पूछा जाएगा, वो हम लोग यहाँ पे समझते हैं। तो देखिए, जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट टर्म है हम लोगों से इस चैप्टर में पूछा जाएगा वो ये है कि एजेस किसको कहते हैं। ठीक है, एज किसको कहते हैं हम लोगों को वो पूछा जाएगा। क्या, E D G E, edge, edge किसको कहते हैं वो पूछा जाएगा। तो देखिए, एज सिंपली बोलते हैं जब भी कोई दो फेसेस का इस तरह से देखिए, ये एक फेस है एंड ये एक फेस है, ये दोनों जब आके ऐसे मिलेगा तो ये वाला जो मिलने का पोर्शन है इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे एज। ठीक है, एज ये देख रही है, ये एज कहलाता है ना। अब जैसे यहां पे देखिए कि ये एक हमारा फेस है और ये एक फेस है, लेकिन ये दोनों जिस जगह पे मिल रहा है दैट मीन्स कि ये वाला, इसको क्या कहेंगे हम लोग यहाँ पे, इसको हम लोग कहेंगे यहाँ पे एज। क्लियर है, एक यहाँ पे फेस है, एक ये फेस है, दोनों जब ऐसे मिल रहा है तो इस वाले को क्या कहेंगे, इस वाले सेक्शन को हम लोग कहेंगे, ये हमारा हो गया फेस, ये सॉरी ये हमारा एज कहलाएगा। ये एज हो गया और ये सभी जो फेसेस है उस सभी फेसेस को क्या कहेंगे, सरफेस कहेंगे। तो अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि ईच Cuboid में, हर एक Cuboid में कितना सारा एज होगा, ये क्वेश्चन आपसे एमसीक्यू वगैरह में पूछा जाता है, ठीक है। तो कितना एज होगा वो आप लोग कैसे पता लगाइएगा, वो सिंपली आप अपने जहां भी आप बैठे हुए हैं, जिस रूम में भी बैठे हुए हैं, उस रूम के सभी जो भी आपका दीवार है उस रूम का, उसके जो फेसेस है जो मिल रहा है ऐसे करके, अब जैसे आपका दीवार का कॉर्नर है तो उस कॉर्नर में देखिए ऐसे करके मिल रहा है ना एक दूसरे से, वैसा वैसा जितना भी आपका कॉर्नर बन रहा है ऊपर नीचे जहां भी, उन सभी कॉर्नर्स को आप काउंट कीजिए तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप कितना फेस एक Cuboid में होता है। काउंट कर लिया आप लोग, ओके। तो उम्मीद है आप लोगों ने जो काउंट किया होगा उसमें कितना निकला होगा, उसमें हमारा 12 निकला होगा। तो 12 हमारा क्या होगा, 12 एज होगा हमारा, ठीक है। तो दो फेस जब एक दूसरे के साथ मिलेगा वो एज बनाएगा, एक एज बनाएगा, और एक Cuboid में हमारा 12 एज होता है, ठीक है। आप अपने रूम में चेक कीजिए, ऐसा ऐसा 12 एज होगा। जैसे कि आप अपने रूम के अगर ऊपर देखें तो ऊपर में 4 फेज है, और अगर जमीन ग्राउंड में देखें तो जमीन ग्राउंड में हमारा क्या है, 4 हमारा एज होगा, और जो कॉर्नर है हमारा 4, वो कॉर्नर भी हमारा एज है। तो 4 4 8 और 4 12, तो एज हमारा कितना हो गया, एज है टोटल 12। ओके, अब नेक्स्ट हमारा सवाल है कि हमारा सरफेस कितना होगा, हमारा फेस कितना होगा एक Cuboid में। तो देखिए नंबर ऑफ सरफेस अगर आपको गिनना है तो सिंपली आप जिस रूम में भी बैठे हुए हैं उसका जितना सारा भी हमारा फेस है उस फेस को, उस सरफेस को आप जोड़िए। जैसे कि आप अगर ग्राउंड में बैठे हुए हैं तो वो एक सरफेस हो गया, आपके ऊपर जो फ्लोर है यानी आपके ऊपर जो है वो एक सरफेस हो गया, ये हमारा आपका छत है तो ये छत एक सरफेस हो गया, और जो आपका इस तरफ दीवार है और आपके जो पीछे दीवार है, सामने दीवार है और आगे दीवार है, मतलब लेफ्ट हैंड राइट हैंड और फ्रंट और बैक में जो दीवार है वो भी एक सरफेस हुआ। तो चार सरफेस आपको अगल बगल दिख रहा है और एक सरफेस ऊपर और एक सरफेस आपको नीचे दिख रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि टोटल सरफेस कितना है, टोटल सरफेस जो है वो हमारा है 6। तो टोटल सरफेस कितना होता है एक Cuboid का, टोटल सरफेस हमारा एक Cuboid का होता है 6। तो ये आप लोगों ने समझ लिया कि एज कितना होता है और सरफेस कितना होता है। ये क्वेश्चन आपसे एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि Cuboid में कितना सरफेस होता है या फिर कितना एज होता है। अब यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं कि एक Cuboid में कितना लेंथ होता है और कितना ब्रेथ होता है, ठीक है, कितना विड्थ होता है और कितना लेंथ होता है। मतलब लेंथ वाला साइड कितना पीस है और विड्थ वाला साइड कितना पीस है और हाइट वाला साइड कितना पीस है। ओके, तो हम लोगों का अब भी हम लोगों ने यह समझा था कि जो टोटल एज है हमारे पास, जो जो टोटल एज था वो कितना एज हमारा निकला था, वो निकला था 12 एज, ठीक है। अब 12 एज है और 12 में क्या है हमारे पास, तीन तरह का डायमेंशन है, एक हाइट है, एक लेंथ और एक विड्थ है। मतलब 12 एज है और उसमें तीन तरह का हमारा डायमेंशन है। तो जब इसको करेंगे तो क्या निकल जाएगा, 4। दैट मीन्स कि हमारा 4 हाइट होगा, 4 लेंथ होगा और 4 विड्थ होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, इसको अच्छे से हम लोग समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि जो हम लोग का क्यूब ड्रॉ, Cuboid हम लोग का ड्रॉ है, इसमें कौन कौन सा जो है लेंथ है और कौन सा विड्थ है वो देख लेते हैं। तो लेंथ हमारा देखिए ए बी है, तो ए बी एक लेंथ हो गया, ठीक है, ए बी लेंथ है। तो इसी तरह से ई एफ भी हमारा क्या है, ई एफ भी इसमें लेंथ है। अगर ए बी लेंथ है तो इसके ऊपर जो है डी सी वो भी लेंथ है यहाँ पे, और अगर डीसी लेंथ है तो इसके इधर वाला एच जी ये भी लेंथ होगा, क्योंकि ये चारों एक, एक चारों के साथ ये क्या है, एक दूसरे के साथ इक्वल है, बराबर है। इसी तरह से अगर हम लोग यहाँ पे अगर वृत्त को देखें सिर्फ, ठीक है, अगर हम लोग सिर्फ वृत्त को देखें तो क्या हो रहा है हमारा यहाँ पे एफ बी, एफ बी एक हो गया, और हमारा क्या है यहाँ पे ए ई, तो एफ बी और ए ई एक दूसरे के बराबर है। अब जब ये एक दूसरे के बराबर है तो इसके ऊपर वाला भी बराबर होगा, दैट मीन्स के जी सी बराबर है और हमारा एच डी भी बराबर है। तो कितना यहाँ पे हो गया हमारा वृत्त, वृत्त हो गया एक दो तीन चार वृत्त हो गया। नेक्स्ट हमारा क्या है हाइट, हाइट कितना पीस है वो देख लेते हैं। तो H I G H T height हमारे पास है एक दो तीन चार, कौन कौन सा है वो है ए डी, और यहाँ पे हमारा हो गया सी बी, और हमारा क्या हो गया एफ जी, और एक और है वो क्या है एच ई। तो ये हो गया कि चार हमारा लेंथ है, चार वृत्त है और चार हमारे पास हाइट है, ठीक है। तो ये टोटल हम लोगों ने ये समझ लिया कि क्यूब किसको कहते हैं और क्यूब के बारे में पूरी नॉलेज हम लोगों को अच्छी तरह से यहां तक मिल चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग फॉर्मूले की तरफ मूव करते हैं कि जो Cuboid का फॉर्मूला होगा, जैसे कि टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला हमारे पास क्या आना चाहिए, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होगा, ये हम लोग अब समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होगा। क्लियर है। अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि इसमें जो है वो हमारे पास छह फेस होगा। हमारे पास कितना फेस होगा, हमारे पास एक Cuboid में छह फेस होगा। क्लियर है। आप जिस भी रूम में बैठे हुए हैं उस सभी फेसेस को देखिए तो उसमें कितना फेस निकल रहा है, छह फेस निकल रहा है। लेकिन वो छह फेस में क्या है हमारे पास, जो दो फेस है, छह फेस में दो दो फेस का पेयर बना हुआ है। मतलब जिस ग्राउंड पे हम लोग बैठे हुए हैं और हमारे ऊपर जो फ्लोर है वो दोनों तो एक दूसरे के बराबर है ना, उसका वृत्त और उसका लेंथ, और जिस पे बैठे हुए हम लोग उसका वृत्त और उसका लेंथ दोनों बराबर है। हमारे फ्रंट वॉल और बैक वॉल दोनों का क्या है, लेंथ वृत्त दोनों बराबर है। मतलब ये हुआ कि इन छह जो हमारा फेसेस है वो छह फेसेस में दो दो फेसेस का पेयर बन रहा है। ठीक है, छह फेसेस में हमारे पास दो दो फेसेस का क्या बन रहा है, पेयर बन रहा है हमारे पास। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम दो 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 फेस से डिवाइड कर दें तो हमारे पास जो अनकॉमन फेसेस आएगा वो आएगा तीन। मतलब हमारे रूम में तीन जो है वो अनकॉमन फेस है। अब वो फेस कौन कौन सा है, एक तो आपका हो गया जिसपे आप लोग बैठे हुए जो ग्राउंड पे, वो हमारा हो गया एक अनकॉमन फेस। इसी तरह से जो हमारा फ्रंट वॉल है वो हो गया अनकॉमन फेस, और हमारा राइट वॉल जो है वो हमारा हो गया अनकॉमन फेस। और बाकी अगर हम लोग उसके अलावा देखें उसके अपोजिट वाला तो क्या रहेगा, उसके सिमिलर रहेगा, तो वो अनकॉमन फेस नहीं है। अब यहाँ पे हम लोग जब टोटल सरफेस एरिया निकाल रहे हैं तो इसमें हम लोगों को क्या निकालना चाहिए, इसमें हम लोगों को तीन जो अनकॉमन सरफेस है उसका एरिया निकाल के उसको डबल कर देंगे। तीन जो, जैसे कि यहाँ पे देखिए, ये तो हमारा हो गया Cuboid, तो ये हो गया क्यूब, तो क्यूब में तो सभी सेम है, तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, एक मैच बॉक्स का एग्जांपल दे रहा हूं आपको। देखिए ये जो फेस है, ये जो सामने आपको फेस दिख रहा है, इसका जो लेंथ और विड्थ है वही हमारा इस फेस का भी लेंथ और विड्थ होगा। ठीक है, इस वाले फेस का जो लेंथ और विड्थ है वही हमारा इस वाले फेस का भी लेंथ और विड्थ होगा। समझा पा रहा हूं मैं आपको।
जो ये वाला फेस का लेंथ और विड्थ है वही इस वाले फेस का भी लेंथ और विड्थ होगा। मतलब हम लोग को ये समझ में आया कि बेसिकली इसमें एक दो तीन, ये सिर्फ तीन ही जो है वो हम लोगों का ओरिजिनल फेस है, बाकी क्या है इसका डुप्लीकेट है। इसके नीचे जो है वो इसका डुप्लीकेट है, इसके पीछे जो है उसका डुप्लीकेट है और इसके पीछे जो है इसका डुप्लीकेट है। तो हम लोगों को अगर इन तीनों का निकाल लें और निकाल कर हम लोग अगर डबल कर दें तो क्या हो जाएगा हमारा, निकल जाएगा टोटल सरफेस एरिया। मतलब ये टोटल सरफेस एरिया हमारा कितना है वो निकल जाएगा। अब उसको निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा वो देखिए। ये हमारा है लेंथ, ये क्या है लेंथ है, ये हमारा है विड्थ और ये क्या है हाइट है, ठीक है। तो अगर हम लोगों को इस वाले फेस का निकालना रहा एरिया, इस वाले फेस का एरिया निकालना रहा, इस वाले फेस का, तो क्या करेंगे हम लोग, लेंथ इंटू विड्थ करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो अगर लेंथ को एल से डिनोट करें और विड्थ को बी से डिनोट करें तो एल बी हमारा हो गया प्लस ये एरिया हम लोगों का निकल गया, एक सरफेस चला गया। अब हम लोग को इन दोनों सरफेस का एरिया निकालना है, ठीक है। लेकिन हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं कि ये वाला सरफेस निकाल लिए हैं और ये सरफेस इसके बराबर है, तो क्या हुआ, इन दोनों को मिलाकर हम लोग लिख देंगे टू एल बी, ठीक है। यानी इस, ये क्या है, ट्वाइस है, एक बार इधर भी है और एक बार इधर भी है। ओके, अब हम लोग बात करते हैं ये दोनों सरफेस के बारे में। तो उससे पहले हम लोग ये वाला सरफेस के बारे में बात करते हैं। इस सरफेस में हम लोगों को क्या दिख रहा है, इस सरफेस में हम लोगों को लेंथ दिख रहा है और हाइट दिख रहा है। तो लेंथ इंटू हाइट अगर हम लोग करते हैं तो ये वाला सरफेस का हम लोगों को एरिया निकल जाएगा। और ऐसा ऐसा दो सरफेस है, इसीलिए twice of length into height हम लोगों को करना पड़ेगा। अब ये भी निकल गया और ये भी निकल गया, अब बच गया सिर्फ क्या, ये वाला पोर्शन हम लोगों के पास बच गया। अब इसमें हम लोगों को देखिए क्या दिख रहा है, इसमें हम लोगों को विड्थ दिख रहा है, ये हमारा विड्थ है और ये हाइट है। और ऐसा ऐसा कितना पीस है, दो पीस, एक इधर है और एक इधर है, मतलब के टू इंटू टू इंटू क्या होगा हमारा, विड्थ इंटू हाइट, तो टू इंटू विड्थ यानी हमारा बी इंटू एच। तो यहां से हम लोगों को क्या पता चला, यहां से हम लोगों को मिल गया टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला। और टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला यहाँ पे हम लोगों को क्या मिला, टोटल सरफेस एरिया का जो फॉर्मूला है वो हम लोगों को मिल गया टू, ये हो गया हमारा एल एच, ये हो गया plus two B H, B H plus two L B, ठीक है। अब जब टू को हम लोग कॉमन ले लेंगे, टू को जब कॉमन ले लेंगे यहाँ पे हम लोग, तो हम लोगों के पास क्या बचेगा, L H plus B H plus L B, ठीक है। इसको आप इधर उधर अरेंज भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला हम लोगों को यहां से डिराइव हो गया, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि क्यूब के केस में क्या होगा, लेकिन उससे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि क्यूब बोलते किसको है। टोटल जो भी इसमें प्रॉपर्टी था सेम प्रॉपर्टी क्यूब में होगा, लेकिन क्यूब का लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों क्या होगा हमारा इक्वल होगा। मतलब जो लेंथ होगा वही हमारा ब्रेथ भी होगा और वही हमारा क्या होगा, हाइट भी होगा। वो आप सभी को मालूम है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो हमारा लेंथ है वही हमारा क्या है, ब्रेथ भी है और वही हमारा क्या है, हाइट भी है। तो तीनों क्या है, बराबर है। तो length into breadth into height. अब जब यहाँ पे जब तीनों बराबर हो जाएगा, तीनों जब बराबर हो जाएगा तो मान लीजिए यहाँ पे हमारा टू है और ये हमारा क्या है, मान लीजिए हर एक साइड इसका एल है, हर एक साइड क्या है, एल है, तो क्या होगा, एल इंटू एल, एच भी तो एल ही होगा क्योंकि हाइट और एल दोनों, लेंथ और हाइट दोनों इसका बराबर है, तो एल इंटू एल हमारा एल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस ये भी बी जो है वो भी एल के बराबर होगा क्योंकि सब साइड इसका इक्वल है, तो ये भी L into L L square हो जाएगा, और प्लस ये भी L into L L square हो जाएगा। तो इज इक्वल टू हम लोग का क्या निकलेगा अंदर से, one L square, two L square और थ्री एल स्क्वायर, तो थ्री इंटू टू हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर। अब एल को हम लोग ए से रिप्लेस कर देते हैं और ए का मतलब हो गया ए इज इक्वल टू मान लीजिए side of cube, side of cube, ठीक है। तो ए अगर साइड ऑफ क्यूब है तो टोटल सरफेस एरिया जो क्यूब का होगा, क्यूब का जो टोटल सरफेस एरिया होगा वो क्या होगा, सिक्स ए स्क्वायर। और जो हमारा Cuboid का होगा वो क्या होगा, वो हो जाएगा हमारा two into length into breadth plus length into height plus breadth into height, ठीक है। यहां तक क्लियर है। तो ये टोटल सरफेस एरिया हम लोगों को पता चल गया कि टोटल सरफेस एरिया जो है वो क्या होगा, क्यूब का भी हम लोगों को पता चल गया टोटल सरफेस एरिया, एंड हम लोगों को Cuboid का भी टोटल सरफेस एरिया हम लोगों को यहाँ पे पता चल गया है। अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं जो क्या है हमारा इसका वॉल्यूम निकालना। वॉल्यूम हम इसका किस तरह से निकालेंगे वो देख लेते हैं। तो देखिए वॉल्यूम हम लोग इसका कैसे निकालेंगे, किसी भी चीज का वॉल्यूम कैसे निकलता है, length into breadth into height, length into breadth into height क्या हो जाएगा हमारा एरिया हो जाएगा, मतलब length into breadth sorry volume हो जाएगा। तो लेंथ इंटू ब्रेथ निकाल के इसको अगर हाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या निकल जाएगा हमारा एरिया निकल जाएगा। मतलब अगर इसका लेंथ और इसका ब्रेथ दोनों को मल्टीप्लाई करके नीचे का जो एरिया निकल गया उस वाले एरिया को अगर हम लोग इस वाले हाइट से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वॉल्यूम आ जाएगा। तो वॉल्यूम का मतलब क्या हो गया, वॉल्यूम का मतलब हो गया एरिया इंटू हाइट। किसी भी चीज का सरफेस एरिया इंटू हाइट करेंगे तो हमारा वॉल्यूम निकल जाएगा। तो एरिया यहाँ पे क्या है, एरिया है हमारा लेंथ इंटू ब्रेथ और हाइट हमारे पास क्या है एच, तो ये हमारा हो गया वॉल्यूम। अब आप बोलिएगा भैया कि क्यूब का जो वॉल्यूम होगा वो क्या होगा, तो देखिए क्यूब का तीनों साइड तो इक्वल होता है। अब अगर मान लीजिए जैसे कि हम लोग ने साइड माना था क्यूब का ए, तो तीनों क्या हो जाएगा A into A into A, तो क्यूब का जो वॉल्यूम हो जाएगा, क्यूब का जो वॉल्यूम हो जाएगा वो क्या होगा, ए क्यूब हो जाएगा, ठीक है। क्यूब का वॉल्यूम हमारा ए क्यूब हो जाएगा और हमारा जो Cuboid का वॉल्यूम है वो length into breadth into height हो जाएगा। क्यों होगा, क्योंकि वॉल्यूम जो है हमारा सरफेस एरिया इंटू हाइट होता है, ठीक है, सरफेस एरिया इंटू हाइट होता है हमारा क्या, वॉल्यूम। तो इसीलिए हमारा क्या हो गया, area into height, length into breadth into height, क्योंकि लेंथ इंटू ब्रेथ हमारा एरिया है। तो वॉल्यूम भी यहां तक आप लोगों को क्लियर हो गया वॉल्यूम कैसे निकलेगा। अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ लेते हैं क्या डायगोनल के बारे में, डायगोनल किसको कहते हैं और डायगोनल जो है वो, डायगोनल का फॉर्मूला जो है वो क्या होगा। तो सबसे पहले डायगोनल हम लोग समझ लेते हैं। तो मान लीजिए आपके रूम का जो एक कॉर्नर है उस कॉर्नर से लेकर, ठीक है, उस कॉर्नर पे आपने एक जो है वो डंडा रखा, ठीक है, एक डंडा आपने उस कॉर्नर पे रखा और जो आपके अपोजिट वाला कॉर्नर है उसके अपोजिट वाला कॉर्नर, मतलब कि एक कॉर्नर आपका रूम का ये वाला कॉर्नर है और एक कॉर्नर ये वाला कॉर्नर है, तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, उसी को हम लोग बोलेंगे डायगोनल, ठीक है, इन दोनों बीच का जो डिस्टेंस होगा उसी को हम लोग बोलेंगे डायगोनल। आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि what should be the longest possible rod that can be kept in that cuboid, या फिर ये पूछा जा सकता है आपसे कि कोई भी एक लंबा लार्जेस्ट पॉसिबल रॉड का लेंथ कितना होगा। अगर आपको लेंथ, ब्रेथ और हाइट दिया रहा कोई भी Cuboid का, तो आपसे क्वेश्चन में यह पूछा जा सकता है कि लार्जेस्ट पॉसिबल रॉड का साइज क्या हो सकता है। तो लार्जेस्ट पॉसिबल साइज क्या होगा? लार्जेस्ट पॉसिबल साइज हमारा ऑलवेज डायगोनल होगा, ठीक है। लार्जेस्ट, लार्जेस्ट पॉसिबल रॉड किसी भी रूम में हम लोगों का क्या होगा? डायगोनल होगा। अब हम लोगों को डायगोनल का फॉर्मूला जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि डायगोनल का फॉर्मूला क्या होगा। तो देखिए डायगोनल का जो फॉर्मूला होता है, डायगोनल जो होता है वो क्या होता है, root under L square plus B square plus H square होता है, ठीक है। L square plus B square plus S H square होता है। अब आप बोलिएगा भैया अगर यही केस हमारा क्यूब में रहा, यानी इसमें रहा, तो इसमें क्या होगा? तो इसमें सिंपली क्या हो जाएगा हम लोगों को, इसमें ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए, तो root under three A square है। तो इसीलिए जब ए स्क्वायर रूट से बाहर निकलेगा तो क्या हो जाएगा, रूट अंडर थ्री ए। ये हमारा हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा डायगोनल क्यूब का, क्यूब का डायगोनल हो जाएगा हमारा रूट थ्री ए। और जो Cuboid का डायगोनल है वो क्या हो जाएगा हमारा root under L square plus B square plus H square. इसको आप कॉपी में अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, क्लियर है। तो हम लोगों ने ये भी समझ लिया कि डायगोनल किसको कहेंगे। और देखिए डायगोनल आपसे डायरेक्ट नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन में आपसे डायगोनल इस तरह से पूछा जाएगा कि बताइए कि ये रूम है, उस रूम का लेंथ इतना है, ब्रेथ इतना और हाइट इतना है, तो उस रूम में लार्जेस्ट पॉसिबल रॉड कितना लेंथ का हम लोग उसमें डाल सकते हैं। तो जब भी लार्जेस्ट पॉसिबल रॉड का बात आएगा, लार्जेस्ट पॉसिबल रॉड का बात आएगा, तो वो क्या कहलाएगा, डायगोनल कहला जाएगा, क्योंकि डायगोनल से बड़ा कोई भी चीज इस रूम में हम लोग नहीं फिट कर सकते हैं। क्लियर है यहां तक? ओके। अगर आप जानना चाहते हैं कि डायगोनल का जो फॉर्मूला है वो क्यों root under L square plus B square plus H square है, तो आप comment section में जाकर हमसे पूछ सकते हैं। मैं उसका एक सेपरेट वीडियो बनाने का कोशिश करूंगा, क्योंकि अगर उसको इस वीडियो में मैंने समझाया कि किस तरह से जो डायगोनल का फॉर्मूला है वो हम लोग root under L square into B square into H square लिखते हैं, तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। तो अगर आपको वो वाला अगर समझना है कि किस तरह से वो फॉर्मूला डेरिवेट हुआ है, तो आप comment section में जाकर जरूर पूछें। और इस वीडियो के रिगार्डिंग में कोई भी डाउट अगर आपका बाकी रह गया है Cuboid के रिगार्डिंग में, तो आप comment section में जाकर पूछें, मैं उसका आंसर देने का पूरा कोशिश करूंगा। और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो आपकी क्लासमेट्स की भी हेल्प कर सकता है, तो जल्दी से अपने क्लासमेट्स तक इस वीडियो को शेयर करें। आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thank you.